कि जैसरी राओंगी मैं अजय महराथ बहुत दिनों से आप सभी लोगों की दिवांड पर और बहुत पिसेस लोगों के आगरह पर एक यूटूब चैनल बनाने जारम काफी वर्सों से काफी दिनों से मेरे कई भक्तों का ये मस्से विसेसा नरोग था कि गुरूजी आप अपना एक चैनल बनाया धात्मिक है कि मैं मन में भी आया है पर कुछ करणों वस लोगों के इस आगरह को टालता रहा है मैंने यूटूब पर बहुत सारी इस टाइब के चैनल देखे तो मुझे लगा अनेकों अनेक चैनल इस दिसा में कार कर रहे हैं उस मेंसे कुछ ही चैनल सही जानकारिय आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं बाकी मैंने देखा बहुत सारे चैनल गलत जानकारियां कितावी जानकारियां मन गलत जानकारियां भक्त जानां को उपलब्द करा रहे हैं जिससे की मुझे बड़ा दुख हुआ क्योंकि वो आज के परपेच्छ में है जानकारियां अधूरी है आदा स्वक्त है आदी अदूरी जानकारियां है जिससे की किसी भी भक्त का उधार नहीं हो सकता ये तो आप सभी लोगों को मालो है आदा अदूरा ग्यान बहुत ही कष्ट करें इस कारण मज़े लोगों का विशेस अनुरोद आने पर लोगों के विशेस आग्रेब आप सभी भक्त लोगों के और सभी प्रिये जनों के उद्धार हैं एवं सही जानकारी हैं ये मैं अपना ही चैनल आज आपको समर्पित कर रहा हूं इसका नाम है एडवेंचर अफ कॉस्मिक इनर्जी रखा है इसको नाम है कॉस्मिक इनर्जी के बारे मैं आप पहरी इस वीडियो में आपको मैं कुछ जानका या दे रहा हूं कॉस्मिक का मतलब क्या है कॉस्मिक का मतलब ब्रह्मांडी है इस धर्थी के इस आर्थ के अलावा संपूर्ण अंत्रक्ष संपूर्ण ब्रह्मान की उर्जा हैं उसको हम लोग कॉस्मिक इनर्जी बोलते हैं पहली कॉस्मिक इनर्जी मुक्ष परकार से दो परकार की होती है नम्मार एक पॉजिटिव इनर्जी नम्मार दो नगेटिव इनर्जी सबसे पहले हम पॉजिटिव इनर्जी के बारे में कुछ संचित चर्चा करेंगे आप लोग से पॉजिटिव इनर्जी इस अखिल भ्रम भ्रमांड की वो उर्जाय हैं वो इनर्जी हैं जो आप लोगों के हित्का कार करती हैं अच्छा कार करती हैं जैसे उधारों आपकी अच्छी सिहत का होना आपकी अच्छी बुद्धी का होना आपके अच्छे व्यापार का होना आपके अच्छे स्वास्त का होना आपके अच्छे तरक्की का होना, आपके अच्छे व्यापार का होना, आपके घर में विवा इत्याद होना, संतान के उत्पत्ति होना, घर मकान बनना, जितने भी अच्छे कार हैं, ये सब पॉजिटिव इनर्जी से होते हैं, पॉजिटिव इनर्जी के आशीरवाद से ही संपन होते हैं, दूसरी तरफ, हम लोगों के, आप लोगों के, जितने भी नुपसान हैं, जितने भी गलत चीजें हैं, जैसे लोगों की तवियत का खराब होना, सेहत खराब होना, लोगों का काम नंदा ठप होना, अचानक किसी बने बनाए काम में रुका बटाना, बिवाग का ना होना, संतान का ना होना, एक्सिडेंट होना, किसी के घर में अकाल माथ होना, ब्यापार का अचानक ठप हो जाना, अचानक किसी की बुद्धी का खराब हो जाना, अने को अने के इस प्रकार के कार हैं, जिससे की, बहुत भरी च्छती होती है, नुफसान होती है, ये सब नगेटिव उर्जाओं, नगेटिव एनर्जीज के दौरा ये कार होते हैं, तो मैं सबसे पहले हैं, आपको ये बताना चाहता हूँ, कि हम अपने जीवन में पॉजिटिव इनर्जी को कैसे बढ़ाएं, और अपने घर में, अपने शरीर में पॉजिटिव इनर्जी भढ़ाते हुएं, जो नगेटिव एनर्जी उनका समाधन कैसे करें, उन नगेटिव एनर्जीओं को कैसे दूर करें, जब तक हमारे सरीर से, हमारे घर परवार से, और हमारे जीवन से, हमारे घर से, ओफिस से, नगेटिव इनर्जी दूर नहीं होगी, जब तक तरक्की और अच्छेकार का होना बहुत ही मुश्किल है, अगर होंगे भी, तो बहुत ही कम मात्रा होगा, अपेक्षित मात्रा में सफलता नहीं मिल सकती है, ना सियत ठीक हो सकती है, अनेक और अनेक प्रकार की बीमारिय, अनेक और अनेक प्रकार के कष्ट, जो नगेटिव इनर्जी के द्वारा होते हैं, उन से बचने के लिए, या उनको ठीक करने के लिए, हमें सबसे पहले, नगेटिव इनर्जी इसको अपने जीवन से, अपने स्वास्त से, अपने सरी प्रवार से दूर करना ही होगा, जब तक यह दूर नहीं होगी, जब तक आपको positive energy भी प्राप्थ नहीं होगी, यह बात आप अच्छे से सुनागी, आपने अने को लोगों से सुना हो, अने को जगे पढ़ा होगा, देखा होगा, कि आप यह मंत्र का या इस particular सक्ति का चाए वो बावा की सक्ति हो या मैया की सक्ति हो, इसका आप अनुस्ठान करना है, इसके आप मंत्र जाप करना है, आप फ्राना पुया पाट करना हो, या स्वयम करना हो, जिससे कि आपका यह सम निवागर्म हो जाए, परन्तु ऐसा नहीं है, उसका आप एक छोटा सा उधरन समय को, अगर एक गलास है, और उसमें विस भरा हुआ है, या मदरा भरी हुआ है, आदे गलास में है, या आदे से अदे गलास में है, अब आप चाहें कि वो गलास, अमरत से, दूद से, या किसी अच्छी चीज से भर जाए या उसमें बदल जाए, क्या ये संभाव है, नहीं, ये जद तक संभाव नहीं है, जद तक उस गलास में भरा हुआ विस या मदरा है कि ना जाए, दूर ना किया है, उस गलास को खाली ना किया है, उसके बाद उसमें दूद या अमरत या कोई अच्छी चीज या गंगाजन भरा जा सकता है, इसी पिरकार अपने जीवन में, अपने सरीर में, अपने घर में, अपने घर परवार में, पॉजेटिव इनर्जी, पॉजेटिव कॉस्मिक इनर्जी या पॉजेटिव इनर्जी, भरने के लिए, पाने के लिए, सरप्रत्म, आपको अपने सरीर से, अपने घर से, अपने घर परवार से, उस नेगेटिव इनर्जी को दूर करना ही होगा या करवाना ही होगा जब तक वो नेगेटिव इनर्जी दूर नहीं होगी आप का घर आपका सरीर आपका परवार पोजिटिव इनर्जी को प्राप्त नहीं कर सकता यह बात आप अच्छे से समझें इसका मैंने एक छोटा सा आपको अधारण भी समझा है ठीक इसके मैं कुछ और अधारण भी आपको देखा हो आपने देखा हो सुना बहुत लोगों से बहुत लोगों ने कहा है और किया है और अपने अन्वाव बताए हैं लोगों कि हमने फ़लाने गुरु जी के कहने से या फ़लाने पंड़ जी के कहने से हमने अपने घर में मैया का माता का विसाल जागरन कर आए या बाबा का जागरों कर आए या भवान सत्त रायरण की कथा कर आए या हमने घरह सामती की पूजा कर आए या हमने कोई विसेश आयरीजन कर आए या हमने साथ दिन की जो भागवत होती है हमने वह विकार आए और हमारे उसमें लाखों रुपए खर्च परंतु हमारे जीवन से कश्ट नहीं लिए ना हमको उसका अप्यक्षित लाप रख प्रूब है नमबर एक ऐसा आपने बहुत सुना हुआ हम देखा हुआ दूसरा आपने यह भी सुना हुआ यह भी देखा हुआ कि कितने सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं किसा हम तो बहुत पूजा पट करते ही नह कि बहुत जाब किये बहुत अनुस्ठान किये लेकिन हमको तो कोई फाइदा मिल नहीं है लगता है कि पूजा पाट करने वालों को और जाने कस्ठ होता है यह आपने सुना हुआ और यह सब्त लिए यह सब्त क्यों है बस बात वही है गिलास वाली है आप लोगों ने इतने बड़े बड़े पूजा आयो जाने इतने बड़े अनुस्ठान भागवत गीता सुन्धाकान रामाण पाट अखंड रामाण पाट अवन इत्यार यह भहुत सारी विशेस पूजा है करवाई भागवत कराई मात आवे जागन कराया करवाई और उसमें स्वयम भी सामेल हुए और विशेस खर्चा भी हुआ और अंतु उसको लाव आपको नहीं मिला क्यों नहीं मिला तो क्योंकि यह सब जो पूजाय थी कि यह तुरी और आटा को प्रप्त करने तो दित ही है बस बात वहीं है कि Member सutylıड यह आपको मिल नहीं पर और क्योंकि आपके सरीय पे आपके घर में आपके घर पर बड़ार्मन ड़ारा है। उसका नवारंग न पंदाजी ने किया ना गुरुजी ने किया न किसी ने बताया और उस नगेटिब इनर्जी को दूर किया वे ना आपने सीधे सीधे पोजिटिव इनर्जी को प्रात्त करने हेतु इतने भारी भारी इतने बड़े बड़े आयोजन और अनुस्ठान किये और करवाई जिसमें काफी अब काफी सारव खर्चा भी हो देखिए जब तक आपके सरीर से आपके घर से आपके परवार से नेगेटिव इनर्जी दूर नहीं होगी पॉजेटिव इनर्जी प्राप्त हो ही नहीं सकती अब कितने भी आयोजन खरा लें quad lleg कितulator कर लें कितने भी अनुस्ठान कर ले करवा लें कि उसका फल आपको प्राप्त नहीं हो सकता जब तक कि घर की सरीर की घरपरवार की नेगेटिव इनर्जी दूर ना हो यह पहला नियम है मेरे आपको बता दिया जब तक आपका सरीर आपका पाथ्र ग्लास रूपी सरीर जब तक खाली नहीं होगा जब तक सुच नहीं होगा जब तक इसमें से नेगेटिव इनर्जी दूर नहीं होगी, आपको पॉजिटिव इनर्जी मिल ही नहीं सकती है, आप कितने भी जतन लगते हैं, और यहीं एक सबसे वड़ा कारण है, कि इतनी पुजा पार्ट करने से, करवाने से, आप लोगों को कोई लाब नहीं होता है, कि आपको कोई भी पुजा पार्ट का लाब पाने के लिए पहली सर्थ है, क्या आपको अपने सरीर से, अपने घरपरवार से, अपने ऑफिस से, जो नेगेटिव इनर्जी है, उसको दूर करवाना ही पढ़ेगा, करना ही पढ़ेगा, देखिए, सोयं करना बहुत कटिंगा किसी योगी व्यक्ति से किसी योगी गुरू से उसको कुछ विसेस अनुस्ठान विसेस पुयाय होती है बड़ा तक्नीकी पुयाय हैं वो तक्नीकी विदिया हैं उनसे आपको सबसे पहले नेविटिव इनर्जी को दूर करा रहा है जब आपके सरीर से घर से घर परवार से नेगेटिव इनर्जी दूर हो जाएगी आपके नुक्सान स्वता बंद हो जाएगी शरीर स्वयंस होने लगेगा, बीमारियां स्वता दूर हो जाएगी, शरीर स्वस्त होने लगेगा, काम जो अठक रहे, बेगण रहे, वो बनने शुरू हो जाएगे, उसके उपरांत, जब आप कोई अनुस्ठान, कोई पूजा, कोई जागरण, कोई भागवत, कोई कता, सुन्दरकार्ण, या अखन रामार्ण, गीता पाट, मैया का जागरण, मार्ता का जागरण, बावा का जागरण, भावत इत्याद कराएगे, उसका फिर आपको संप्रू क्योंकि आपका पात्र खाली तो सुपात्र हो गए आप, जब आप सुपात्र हो गए, तब आपको पॉजिटिव इनर्जी आपको प्राप्त होगी, जिसे कि आपकी दिन-दूनी राच्चावनी तरक्की होगी, स्वास्त भी बढ़िया होगा, विसेसलाव होगा, और यह बहुत बिश्तृत चेत्र है, मैं बस चंद लाइने और बोला हूँ, कि पॉजिटिव इनर्जी मेंली होती किया है, देखिए, पॉजिटिव इनर्जी हमारे ब्रह्मान, हमारे सनातन धर्म, जितने सक्तिया हैं, माता की, भावा की, उनके जो आसीरवाद है, उनके जो देवदूत है, गड़ है, उनको पाना, उनकी विसेस करपा पाना, उनका आसीरवाद पाना, उनका अंस का पाना अपने सरीर में धारण कामा, उसको पॉजिटिव इनर्जी किया है, पॉजिटिव इनर्जी और भी कही प्रकार की है, ton ट्यूंट मिल ति उम्मा रहे सूरे सीम commissioner कि सूर्भी भातों कि और अपने गृरुवां से अप tiram है। अपने अ चारें से उनसे भी प्राप्त होती या कोई सिद्ध से उनके चनम से करने से फिर प्राफ्त होती हैं क्लिंगि वह कॉजिटीव इनर्जी की कवा नैय। कि नगेटीव आइनर्जी आप से वह नकारात्मख उर्जा ऐन में। जो हमारे जीवन में जितने फिरकार के नुकसान होते हैं, उनको कराती हैं, नकारात्मक उर्जा के जो मेन सुरोत हैं, वो अत्रबत आत्वा हैं जिनको हम लोग संगट बोलते हैं, जिन पर हम लोग भूत प्रेट बोलते हैं, बहुत सबसर मुख्य वही हैं, और इनकी एक बिसेश बहुत बड़ी स्रंखला है, इस पर बहुत सारे बराइटिया हो, और ये सब 84 लाख योनियों में हैं, और भगवान दौरा निर्मत हैं, चिक, और जब ये सरीर में घर में प् नकरात्मक कार करती हैं, नकरात्मक चीजाओं को बढ़ाती हैं, अच्छी चीजाओं को खतम करती हैं, रोकती हैं, नुकसान करती हैं, बीमार करती हैं, सारे कावों को रोकती हैं, इसी प्रकार से, बहुत से ऐसे लोग हैं, इस रष्टी, इस प्रत्वी को, जो नकरात्मक उर्जा से भड़े हुए हैं यह जिनके पास बहुत सारे संकाट हैं जिनके सरीर हैं और वो लोग जब आपको बद्वा देते हैं या बुरी नजर से देखते हैं या इर्षा करते हैं तो उसके माध्यम से वह आप तक उनकी नकरात्मक, ऊर्जा है आपके सारी वा ठनेयस्क जतने अभाच्य भुझन हो unexpected लिंन नकरात्मक उर्जा होतीं हैं कि के जो व्रत्ती नकरात्म आ याँ मैं नहीं खानने चाहिए कि अभाच्य चीजेव उनका सेवन बलट है तो उनको नगरात्म कूर्जा भजल्दी पगड़ लेती है जैसे हम लोग अपने घर को अपने वाहान को अपनी बस्तूं को सुद्ध और फवित्र रखते हैं अच्छा रखते हैं उसी प्रकार से हमको इस सरीर को अपने घर को भी सुद्ध रखने हैं और उसके लिए सबसे पहला नियों यह जैसे कि समय से पहला सौचित्यात से निर्वत वेशनान करना है उसके उपरांत है हमको रो जहां तक संभव सकाहरी भोजानी करना चाहिए वह सबसे उत्तम और बढ़िया सुद्य देशिगी घी दूद्ध फल मेवा इत्यात का सेवन ही करना चाहिए हमको अबाक्षे से बचना चाहिए है नॉन वेज़ जारु इत्यात से पसमें चाहिए अगर हमको नकरात्म पूर जाओं से दूर रहना है तो और जहां नकरात्मत्ता हो जहां ये कारवत होते हों वहां से वहां जाने से भी बसना चाहिए जैसे जुआ घर शराव घर बहुत से ऐसे जगह हैं जिनके मैं ना में आउचित नहीं समझता हूं इविन ऐसे लोग भी है जिनके सरीर में बहुत नकरात्मत्ता है ये नकरात्मकूर्जाएं हैं उनके पास भी ज्यादर नहीं बैटने चाहिए या उनके घर का वहन भी हमको खाने से बसना चाहिए क्योंकि जैसे अगर हम उनके यहां के खाएंगे तो हमारा सरीर भी नगरात्मकूर्जाओं से भर जाएं तो हमको अपना घर अपना सरीर अपना परवार अपनी सभी चीजे स्वक्ष रखनी चाहिए अपने विचार उत्तम अभिन चाहिए कि मorship के आक neither हें अ उस्द्ययों को नहीं आने देने हैंा विचारीक सुद्यता भी बहुत आवसक है इस जीवर में उत्तांग करने ही हैं पॉजिटिव इनर्जी को फ्रत करने कि आपके विचार उत्तम होंगे तो कर्म लिद्धम हो और कर्म उत्तम तो भविश्म भीतम हो जादे तर लोग नकरात्म पूरजाओं से भरे पड़े उन वो दोसित हो चुके है उसी अंसरार उनके कर्म भी दोसित होते जा रहे हैं पिर उनका जीवन में बहुत सारी दोसान हो रहे हैं और वो समझ दहीं पार है कि यह सब क्या हो तो मेरा आप लोगों से यह अगर हैं जितना संबभ हो सकी है आप अपने आपको सुद्ध रखें सुद्ध भुजन करें सुद्ध विचार रखें नकारात्मक चीजों से दूर रहें और जो नकारात्मक उर्जाय आपके घर में सरीर में परवार में भरी बढ़िया जिनसे आपको विसे इसकष्ट हो रहें उसका निवारम किसी उचित माध्यम से उचित गुरु से जरूर संपन लगें तब ही जीवन में आपके उन्नती अच्छा स्वास्थ और अच्छी तरक्की और पोजिटिव इनर्जी तमी प्राप्टी और वीडियो लंबी हो रही है बाकी बाते अब हम आपके साथ समय समय पर और हो सका तो रोजी सेर करेंगे अपने इस आपके प्रिये इस चैनल के माध्यम से इस चैनल का नाम एडवेंचर और कॉस्मिक इनर्जी है यह आप लगों का प्रिये चैनल है मैं हाद जोड़के आपसे प्रात्ना करता हूं कि आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर जरूर दवाएं अपनों आउठव जिससे की भविस में आपको आने वाली जो वीडियोज है उनके समय से आपको नोटिफिकिशन प्राप्त हो दें और मैं अपना पर्चर और बाते आपको अपनी आने वाली अगली वीडियो में देना चाहूंगा अभी बस इतना ही जैस्री राव झाल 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 झाल